ये वाट्स अब गाईज वेलकम टू मैं चैनल दा कार मैन तो गाईज यार आज की इस वीडियो में हम हुन्डाइ क्रेटा फेसलिफ्ट 2022 के बारे में टीटेल में बात करने वाले हैं हुन्डाइ क्रेटा जो की हुन्डाइ की इंडिया में मुश्ट पॉपुलर एसुवी है हुन्डाइ ने इस कार की 2020 पे एक फेसलिफ्ट को इंडिया में लांच की थी जिसको लांच करने के बाद इस कार ने इंडियान मार्केट पर आग लगा दी थी और अब Hyundai फिर से इस कार की एक फेसलिफ्ट को 2022 में साल से इंडिया में लांच करेगा जिस कार को अभी 2021 में ही Hyundai ने इंडोनेसियार मार्गेट पर लांच कर दी है तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इस Hyundai Creator फेसलिफ्ट के बारे में फूल डिटेल्स जान लेते हैं तो चलिए गाईज सबसे पहले हम इस कार की डिजाइन की ओर देख लेते हैं इस कार की फ्रांट लुक्स की ओर देखा जाए तो इस कार की फ्रांट में आपको Hyundai Tucson inspired फ्रांट ग्रिल देखने को मिलता है जिसकी दोनों तरफ आपको triangular ship का LED DRLS देखने को मिलता है जो की फ्रांट ग्रिल के साथ integrated है इसके लाबाए इसकार की headlamps की ओर देखा जाए तो headlamps को थोड़ा नीचे कर दिया गया है headlamps आपको bumper की ठिक उपर में मिलता है इसमें आपको full LED headlamps देखने को मिलता है इसके लाबाए headlamps की ठिक नीचे ही आपको fog lamps भी देखने को मिल जाता है इसके लाबाए इसकार की front profile में आपको silver cladding देखने को मिलता है बहुत सारा जो कि आप अपने screen के उपर देख सकते है इसकार की side और rear profile की जो looks है उसको same रखा गया है current Hyundai Crater जैसा ही इसकार की side profile में आपको 17 इंचे के diamond cut alloy wheels देखने को मिलता है जबकि इसकार की rear profile में जो tail lamp है उसको थोड़ा बड़ा दिया गया है tail gate की उपर आपको थोड़ा extended tail lamp देखने को मिलता है तो चलिए guys अब हम लोकी Hyundai Crater facelift का interior के बारे में थोड़ा सा जान लेते है इसकार की interior में आपको dual tone color देखने को मिल जाता है इसके लावे इसकार की interior में आपको 8 inches के touch screen infotainment system with android auto and apple car play मिल जाता है असल में ये इंडोनेसिया वाला model है इसलिए इतना छोटा touch screen मिलता है अगर ये इंडिया में आती है तो यहाँ पर आपको 10.25 inches के touch screen मिल जाएगा इसके लावे इसकार की interior में आपको 8 speakers का Bose का premium music system देखने को मिल जाएगा इसके लावे अगर digital instrument custom की और देखा जायती है यहाँ पर आपको 10.25 inches के digital instrument custom मिल जाएगा इसके लावे इसकार में आपको और भी कई सारे features देखने को मिल जाता है जैसे की panoramic sunroof, ventilated seats, cooled globe box, ambient lights, air purifier, wireless charging, tilt and telescopic steering wheel, cruise control, leatherized seats, leather wrapped steering wheel, steering mounted controls, tire pressure monitoring system, auto climate control, rear parking sensors, rear parking camera, electronic work premium, power windows, power steering wheel, electronic parking brake, rear armrest with cup holders और Hyundai का blue link connected का technology जैसे बहुत सारा features इसकार में आपको मिल जाएगा इसके लावे इसकार में मिलने वाला safety features की और देखा जाए तो इसका की top variants में आपको add us feature मिल जाएगा जिसमें आपको lane keep assist, blind spot detection, adaptive cruise control, collision avoidance assist, autonomous emergency braking जैसे बहुत सारा features मिल जाएगा इसके लावे इसकार की lower variants में आपको dual airbags, ABS, EBD, hill hold control, speed sensing door lock और child safety lock जैसे safety features मिल जाएगा जबकि top variants में आपको इन सभी के साथ साथ add us और six airbags मिल जाएगा तो चलिए गाईज, अब हम लोग इस Hyundai Crater facelift में मिलने वाला engine of sun की ओड देख लेते है currently Hyundai Crater में आपको total तीन तरीके का engine of sun मिल जाता है पहला है 1.4 liter का turbo diesel engine जिसके साथ आपको 140 PS की max power और 242 NM का max torque मिल जाता है 7 speed DCT gearbox के साथ में दूसरा engine है 1.5 liter का CRDI diesel engine जिसमें आपको 115 PS की max power और 250 NM का max torque मिल जाता है 6 speed manual और 6 speed automatic transmission के साथ में और तीसरा engine है 1.5 liter का VT VT petrol engine जिसमें आपको 6 speed manual और 6 speed CVT gearbox मिल जाता है तो यह expect किया जा रहा है कि यह जो facelift आने वाला है इसमें भी आपको वही same engine option मिल जाएगा इसके लवा अगर variants की और देखा जाए जो Indonesia वाला model है इसमें आपको currently 4 variants मिलता है सबसे base है active, उसके उपर वाला है prime, तीसरा है style और सबसे top variant है trend तो इंडिया में कौन-कौन सा variant आएगी कि नहीं आएगी वो मुझे नहीं बता अभी तक इसके लवा अगर launch date की और देखा जाए तो Hyundai 2022 की first कुछ महिने में ही इसका आपको इंडिया में launch कर देगा इसके लवा prices जरूर से बढ़ने वाला है क्योंकि इसमें आपको बहुत सारा नही features और नहीं design मिल जाएगा तो गाईज यार आज की इस वीडियो में तो बस इतना ही जल्दी ही मिलते हैं किसी next वीडियो में वीडियो चले गिए तो जरूर से वीडियो को एक लाइक कर देना और कॉमेंट्स करके बतना आपको ये वीडियो कैसा लगा और वीडियो को शेर करना बिलकुल ना भूलना और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो अभी क्या भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को दबा देना क्योंकि आटोविल से लेटेड ऐसे ही बहुत सरा इंटरेस्टिंग अपडेट्स आपको इसी चैनल पर ही मिलता रहेगा जै हिंद जै भारत